एवरीवन, तो आज का अपना टॉपिक है trigonometry की ट्रिक्स को याद करना। सबसे पहले ट्रिक्स के लिए मैं क्या बताती हूँ, साइन और कोस में क्या डिफरेंस है। साइन जो है, साइन है अपना, साइन है फ्रेंडली और जो कोस है वो नॉट फ्रेंडली। अब देखो, साइन इजीली से दूसरों के साथ क्या कर लेता है, फ्रेंडशिप कर लेता है, और कोस क्या करता है, वो दोस्ती नहीं करता। साइन का क्या रूल है, अगर कोई उसके साथ अच्छे से बात करता है, कोई उसके साथ पॉजिटिव रिएक्ट करता है, तो साइन भी उसके साथ पॉजिटिव ही रिएक्ट करता है। लेकिन कोस क्या है, नॉट फ्रेंडली है, तो वो क्या करेगा, कोई इसके साथ पॉजिटिव रहता है तो ये क्या करता है, नेगेटिव शो करता है, ठीक है। कोई इसके साथ पॉजिटिव रहता है तो ये नेगेटिव रहता है, ठीक है। तो ये उल्टे काम करता है और ये सीधे काम करता है। अब साइन क्या है, फ्रेंडली है, तो वो क्या करेगा, कोस के साथ भी ले, कोस के साथ दोस्ती करके चलेगा। साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, साइन ए कोस बी, क्योंकि ये साइन और कोस साथ में रहेंगे। प्लस देखो, ये कोई प्लस के साथ आएगा तो ये प्लस ही शो करता है, प्लस में cos A sine B. That means देखो साइन और कोस साथ में चल रहे हैं, क्योंकि साइन क्या होता है, फ्रेंडली होता है, और कोई प्लस का शो करता है साइन तो ये प्लस ही रहता है। तो साइन ए माइनस बी क्या होता है, साइन ए माइनस बी, अगर कोई माइनस का शो करता है तो ये माइनस बन जाता है। That means sine A cos B minus cos A sine B. उसके बाद कोस ए प्लस बी, कोई प्लस शो करता है तो ये नेगेटिव बन जाता है। दैट मीन्स अब कोई यहाँ पे प्लस का साइन है तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का। अब कोस नॉट फ्रेंडली है तो वो साइन के साथ फ्रेंडली होके नहीं चलेगा, तो कोस कोस के साथ ही फ्रेंडली होता है, ठीक है, वो अपोजिट के साथ नहीं रहता। That means cos A plus B क्या हो जाएगा, cos A cos B minus sine A sine B. Cos A minus B क्या माइनस है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, ठीक है। और cos A minus B that means cos A cos B plus sine A sine B. अब टेंजेंट की बात करते हैं। टेंजेंट क्या होता है, टेंजेंट रिएक्ट करता है अलग अलग के साथ। ये पहले तो ऐसा कहता है कि मैं किसी के साथ भी दोस्ती नहीं करूँगा, मैं खुद के साथ ही रहता हूँ, ठीक है। तो टेंजेंट ए प्लस बी क्या हो जाता है, tangent A plus tangent B. उसके बाद इसको समझ में आती है कि नहीं, अकेले अकेले तो नहीं चल सकता मैं, तो ये अकेला खुद को अकेला समझता था, तो इसमें से माइनस कर देती हूँ मैं टेंजेंट ए टेंजेंट बी।
उसकी बात है टेंजेंट ए माइनस बी, देखो माइनस है दैट मीन्स प्लस का साइन आएगा, और माइनस है तो पहले तो ये क्या करता है, अलग अलग ही रहता है, टेंजेंट ए भी अलग रहता है, टेंजेंट बी भी अलग रहता है। फिर ये सोचता है कि नहीं अकेले तो बात नहीं चलेगी, तो ये पहले अकेला था, फिर ये ले आता है औरों को भी साथ में, टेंजेंट ए टेंजेंट।